नमस्कार, मेरा नाम है सुरेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं SM NEWS. आज हमारे साथ हैं प्रोफेसर Ratan Lal, जो बहुत ही चर्चित चेहरे हैं, जो हमेशा डिबेट्स पे आपको मिलते हैं। प्रोफेसर साहब, आपका हमारे चैनल में स्वागत है।
Thank you, शुक्रिया।
आप, आप एक प्रोफेसर हैं और मैं और दलित समाज से आते हैं, बहुजन समाज से आते हैं, तो मैं आपसे एक प्रोफेशनली जो प्रोफेसर वाला क्वेश्चन है वही करूंगा कि इस देश के अंदर बहुजनों को अन, अनपढ़ रखने की साजिश की जा रही है, ऐसा देखने में आता है, तो इस पर क्या बोलेंगे आप?
देखिए, जो संविधान की जो मूल भावना थी एक तरह का मतलब समान समाज बनाने की, उस पर नब्बे के दशक में दो तरीके से कुठाराघात हुआ।
जी। जी।
एक तो मंडल आया, मंडल के को काट के लिए कमंडल आया, कम्युनलाइजेशन हुआ पूरा पॉलिटिक्स का, और दूसरा जो है निजीकरण आया।
जी।
तो निजीकरण जो है और सीधा सीधा है, जब सरकारी स्कूल, कॉलेज, विश्वविद्यालय और तमाम जो इंजीनियरिंग मेडिकल कॉलेजेस रहेंगे तो जाहिर है उसमें आरक्षण भी होगा, आरक्षण होगा तो पचास परसेंट बहुमत जमात के लोग भी आएंगे।
जी।
तो जब सरकारी संस्थान ही नहीं रहेंगे तो जाहिर है कि इन लोग का एंट्री उसमें बंद हो गया।
जी।
तो ये इसकी शुरुआत जो है वो 1990 के दशक में शुरू हुई थी और अपर कास्ट, विशेष रूप से अपर का, का, कास्ट के अपर क्लास के बच्चों को जब तक फ्री में शिक्षा लेनी थी टैक्स पेयर के पैसे से, तब तक देखिए सरकारी स्कूल की व्यवस्था सही रही, स्कूल कॉलेज सब कुछ बने रहे, उतना निजी सब लोग सरकारी स्कूल में ही पढ़ते थे, ज़िला स्कूल में पढ़ते थे।
जी।
लेकिन चार जनरेशन बाद जब बहुजन जमात में चेतना आई कि भाई अब हम लोग को भी पढ़ना चाहिए, तो इस साजिशन जो है धीरे धीरे ये अपर कास्ट के अपर क्लास ने अपने आप को वहाँ से विड्रॉ कर लिया सरकारी स्कूल से।
जी।
और चूँकि चार जनरेशन के पैसे उनके पास इकट्ठे हो चुके थे, सब medical college, engineering college, professor, IAS बन चुके थे, तो उन्होंने अपने लिए निजी स्कूल की व्यवस्था कर ली। और धीरे धीरे सरकारी जो जो महकमा जो स्कूल है उसका धीरे धीरे उसको नैसर्गिक मृत्यु की ओर लेके ले, ले जाया गया।
जी।
और ये जो भाजपा सरकार है ये तो हद है, ये तो किसी विश्वविद्यालय को देखना ही नहीं चाहती है।
जी।
कुछ विश्वविद्यालय, जियो विश्वविद्यालय जहाँ की कुछ कागज़ पे ही है उसको एक्सेलेंस मिल जाता है। जो प्राइवेट कॉलेजेस किस तरह से चल रहे हैं और कैसे किराए पे बेंच और टेबल आते हैं हम लोग सब जानते हैं। मेडिकल कॉलेज चल रहे हैं तमाम, तो उसमें कौन लोग जा रहे हैं जिनके वहाँ मेरिट की तो बात नहीं हो रही है, जिनके पास पैसे है वैसे लोग जा रहे हैं।
जी।
और जितने J N U, D U और तमाम दिल्ली यूनिवर्सिटी में पाँच हज़ार प्रोफेसर के पोस्ट का पाँच हज़ार से ज़्यादा इनफैक्ट खाली हैं, उस पर सरकार टाल मटोल कर रही है। दिल्ली यूनिवर्सिटी में आप देख रहे हैं कि लगातार अभी इंडेफिनिट स्ट्राइक चल रहा है, जे एन यू बोल रहा है, तमाम विश्वविद्यालय बी एच यू के संस्कृत डिपार्टमेंट में फिरोज़ खान को अपॉइंट नहीं किया जा रहा है। तो बेसिकली <clears throat> इनका जो है ना मनु विश्वविद्यालय बनाने की साजिश है कि किसी भी तरीके से बहुजन को, अल्पसंख्यक को, गरीब जमात को एजुकेशन से आप दूर रख दीजिए और मनु स्मृति के युग में ले जाने की तैयारी है कि जो जिस जाति का है वही काम करेगा।
जी।
हम्म।
तो ये आप आंकड़े उठा अगर सरकार वाकई ईमानदार है और सबका साथ सबका विकास चाहती है तो एक काम करें ना, जाति जनगणना करा लेना, कास्ट सेंसस करा ले सेंसस कमिश्नर के अंडर में।
जी।
तो ये मान के चलिए कि ये तमाम अब अब जो है ना, मुझे लेकिन ताजुब इस बात का है कि जो बहुजन नेता लोग हैं, जो लोहिया और बाबा साहब के नाम पे जो लोग राजनीति करते हैं और बहुजन जमात से वोट लेते हैं, वो शांत क्यों हैं, वो सड़क पे क्यों नहीं आ रहे हैं?
जी। जी।
आप देखेंगे कि दो बार अब अगर भारत बंद हुआ, दो अप्रैल और पाँच मार्च उन्नीस को, दो अप्रैल अट्ठारह और पाँच मार्च उन्नीस को, तो उसमें पहले सामाजिक संगठन आए, सामाजिक संगठन आए और कई लोगों ने तो मतलब उसका समर्थन तक नहीं किया रोस्टर का, जो जो सामाजिक न्याय की बात करते हैं, वो लड़ाई तो रोस्टर की लड़ाई हम लोगों ने विश्वविद्यालयों से लड़ी।
जी। जी जी। बिल्कुल।
तो ताज्जुब इस बात का है कि सारी सार्वजनिक संस्थाएं बेची जा रही हैं, स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी बर्बाद किए जा रहे हैं, हवाई जहाज़ ट्रेन रेलवे स्टेशन तमाम जितने भी पब्लिक सेक्टर यूनिट है सब बेचे जा रहे हैं। लेकिन हमारे नेता जो कि बाबा साहब अंबेडकर, लोहिया, कर्पूरी के नाम पे जो लोग राजनीति कर रहे हैं, वो क्यों नहीं वैकल्पिक एजेंडा के साथ समाज में आ रहे हैं?
जी।
उनको क्या सिर्फ बहुजन जमात से वोट ही चाहिए?
जी।
तो ये दो तरफा प्रश्न है और हम जैसे लोगों का आ, काम है कि दोनों तरफ से सवाल पूछना, दोनों तरफ से सवाल पूछना।
जी। बिल्कुल।
तो ये निश्चित रूप से जो है ना, अब आप हज़ार साल पीछे, अब डेढ़ हज़ार साल पीछे बहुजन जमात जाने की तैयारी हो रही है और इस इस तरह से अंकुश और शिकंजे कसे जाएंगे। आज तो हम आपसे बातचीत भी कर रहे हैं, हो सकता है कि इस बात करने के लिए मैं गिरफ्तार भी हो जाऊं, कौन जानता है।
जी।
तो जब संविधान ही नहीं रहेगा तो ना हम रहेंगे, ना आप रहेंगे, ना संस्थाएं रहेंगी, कुछ नहीं रहेंगी। और जो लोग संविधान की शपथ लेते हैं वही लोग संविधान पर कुटा कुटाराघात कर रहे हैं। और चाहे समान नागरिकता हो, चाहे जो भी हो, जितने भी आ रहे हैं, चाहे और भी तमाम इशू जो आए हैं पार्लियामेंट के अंदर, चाहे वो सब वही लोग जो है दलित पिछड़े सांसद भी उस पर ताली बजा रहे थे।
जी।
हाँ? तो जब सम, समाज सड़क पे आता है, जब समाज दबाव बनाता है, तब जाकर जो है नेता की आवाज़ खुलती है, जो हमने पाँच अप्रैल और दो, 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 दो अप्रैल और पाँच मार्च के भारत बंद में हमने देखा है। इसलिए मुझे लगता है कि समाज को जागृत करने की ज़रूरत है, उनके हक हकूक।
आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।